हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल संपूर्ण English में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आज यानी कि 5 जनवरी 2021 को जो History Honours Paper 1 का एग्ज़ाम हुआ है वो किस प्रकार से क्वेश्चन आया हुआ है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन का रिव्यू करते हैं, आप लोग अपना आंसर भी मिला लेना और देखना किस प्रकार से क्वेश्चन आया हुआ है। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आया हुआ है, सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे? तो ये शिव हो जाएंगे। सिंधु वासियों के जो प्रमुख देवता है कौन है? शिव है। दोस्तों ये सारा क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ, कल की वीडियो में भी मैंने इसके बारे में बताया हुआ था। आगे है दोस्तों, ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो दोस्तों ऋग्वेद में टोटल 10 मंडल है, है ना। चलिए आगे चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन आया हुआ था ऑब्जेक्टिव का, कौटिल्य का वास्तविक नाम क्या है, यानी कौटिल्य का रियल नाम क्या है? तो ये हो जाएगा विष्णुगुप्त, यानी दूसरा ऑप्शन राइट होगा इसका। चलिए चौथा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखते हैं। चौथा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया हुआ था, जैन धर्म के अंतिम, अंतिम तीर्थकर कौन थे? तो ये महावीर थे। कोई भी क्वेश्चन आए या फिर आए अंतिम तीर्थकर या फिर 24वें तीर्थकर, तो कौन थे? ये महावीर थे। ये क्वेश्चन मैंने कल भी बताया हूँ। तो चलिए आगे चलते हैं। अब आ, किसने चतुर्थ बौद्ध संगति आयोजित की? तो ये कनिष्क ने आयोजित की। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन जो है मेरा दोस्तों ये है, सिक्कों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों सिक्कों के अध्ययन को हम मुद्रा शास्त्र कहते हैं। आगे चलिए, आगे है चरक कौन था? तो दोस्तों चरक जो है एक चिकित्सक था, है ना, इसको आप याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। आगे है दोस्तों पंचतंत्र की रचना किसने की? तो पंचतंत्र की जो रचना की है दोस्तों ये विष्णु शर्मा ने की है, है ना। चलिए तो दोस्तों आप जैसा कि आपको पता होगा कि History Honours Paper 1 और पेपर 2 दोनों का जो एग्जाम होता है उसमें टोटल 10 प्रश्न होते हैं। 10 प्रश्न में पहला प्रश्न में 10 ऑब्जेक्टिव होता है जो कि बनाना कंपलसरी है, और उसके आगे यानी कि 2 से लेकर के 10 तक जो क्वेश्चन होता है उसमें से आपको केवल 4 का ही आंसर देना होता है। तो 4 यहाँ से हो गया और एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी 5 ही प्रश्न का जवाब देना होता है। तो दोस्तों ये था ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए अब सब्जेक्टिव देखते हैं क्या क्या आया हुआ है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात कि जितना मैं कल गेस किया हुआ था सारा का सारा क्वेश्चन आया हुआ है। अब मैं आपको प्रूफ के साथ यहाँ पे दिखाऊंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन आया हुआ है, प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन, अ, के स्रोतों की विवेचना करें। तीसरा क्वेश्चन आया हुआ है, और सिंधु घाटी सभ्यता की नगर निर्माण योजना की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करें। चौथा क्वेश्चन दोस्तों, ऋग्वैदिक सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना करें। पांचवा क्वेश्चन, बौद्ध, अ, गौतम बुद्ध के जीवन और उनकी शिक्षाओं पर प्रकाश डाले। छठा क्वेश्चन आया हुआ था दोस्तों, मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों का आलोचनात्मक विवेचन करें। सातवां प्रश्न दोस्तों जो एग्जाम में पूछा गया है ये है, सिकंदर के भारत आक्रमण के कारणों एवं परिणामों का विवेचना करें। अगला क्वेश्चन आठवां, सातवाहनों की राजनीतिक एवं सांस्कृतिक उपलब्धियों की विवेचना करें। अगला दोस्तों नौवां क्वेश्चन, क्या आप मानते हैं कि गुप्त काल भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल था? विवेचना करें। और लास्ट प्रश्न, हर्ष के प्रशासन पर प्रकाश डालें। तो दोस्तों ये था सब्जेक्टिव क्वेश्चन। मैं अब आपको प्रूफ के साथ दिखाता हूं कि मैं जो कल गेस किया हुआ था वही क्वेश्चन आया हुआ है। और आपको यहाँ पे और सचेत कर दूं कि अगर आप पेपर टू के लिए भी ढंग से प्रिपेयर हो जाना चाहते हो तो अपना ऐसे करना, आप इस चैनल के साथ जुड़ जाना। मैं आज ही शाम में इस पे भी वीडियो अपलोड करूंगा पेपर टू पे, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों देखिए ये जो क्वेश्चन देखिए, जैसे देखिए आप, मैंने आपको जैसे बताया हूँ, देखिए ये क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन था, भारतीय प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोतों का विवेचना करें, सिंधु घाटी सभ्यता, ऋग्वैदिक सभ्यता के प्रमुख विशेषता का विवेचना करें और गौतम बुद्ध के जीवन और उनकी शिक्षाओं पर प्रकाश डालें। ये चार क्वेश्चन लगातार आया हुआ है। देखिए आप चार पढ़ लीजिए आप यहाँ पे, और चलिए आप शुरू का आप चार देखिए, देखिए चार यहाँ पे ढंग से पढ़िएगा। देखिए ये देख लीजिए प्राचीन भारत का इतिहास के अध्ययन, ये देख लीजिए आप यहाँ पे। तीसरा देख लीजिए सिंधु घाटी सभ्यता वाला आप देख लीजिए, वही सेम क्वेश्चन है। ऋग्वैदिक सभ्यता देख लिए, उसके बाद पांचवा गौतम बुद्ध देख लिए, गौतम बुद्ध देख लिए। चलिए मैं आपको आगे दिखाता हूँ। आगे देखिए यहाँ पे मैंने गेस में क्या क्या और बताया था। देखिए सिकंदर के भारत आक्रमण, चलिए मैं आपको ये भी दिखाता हूँ सिकंदर का भारत आगमन। देखिए यहाँ पे मैं दिखा, देखिए सिकंदर का भारत आगमन ये क्वेश्चन आया हुआ है। इसके बाद ये क्वेश्चन देखिए, सातवाहनों के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक उपलब्धियों का विवेचना करें। देखिए मैं यहाँ पे भी आपको ये दिखला देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख देख रहे हैं ना, सारा वही क्वेश्चन सब बाहर कहीं आया हुआ है नहीं। समुद्रगुप्त वाला देख लीजिए। उसके बाद देखिए चंद्रगुप्त मौर्य के प्रशासन की प्रमुख विशेषता का विवेचना करें, ये जो है ये क्वेश्चन, और यहाँ पे जो स्वर्ण युग कहा गया है ये दोनों का आंसर सेम ही होगा। सिर्फ यहाँ पे आप लिख दीजिए, बोल रहे हैं क्या आप मानते हैं कि गुप्त काल भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल है, तो यहाँ पे हाँ लिख करके और फिर वही आंसर लिखिए जो यहाँ पे मैं आ, कितने नंबर में, यहाँ पे जो मैं आपको सिक्स नंबर में क्वेश्चन का दिया हूँ उसका आंसर जो होगा वही वहाँ पे भी होगा। तो दोस्तों ये था पाँच जनवरी 2021 को जो एग्ज़ाम हुआ है L N M U part one history honours paper one, इसका question paper का रिव्यू। अगर आप पेपर टू का भी देखना चाहते हो तो मैं ये भी आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। दोस्तों अगर आप LNMU का स्टूडेंट हो तो हमारे साथ ज़रूर जुड़े रहना, ताकि मैं आप लोगों को इसी तरह से वीडियो बना बना के आपको हेल्प करता रहूँगा। Thank you so much.